Hello everyone, this is Palakshirma, तो आज की वीडियो में आपको स्टार्ट करा रही हूं वापस से चैप्टर नमबर 7 इंटिग्रेशन का इंटिग्रेशन बाइपार्ट का टॉपिक, इस इंटिग्रेशन बाइपार्ट के टॉपिक की आपकी पहले ही दो वीडियो आ चुकी हैं, पहली वीडिय वीडियो है, इसमें हम लोग जो आपके इंटिग्रेशन बाइपार्ट के इंवर्स टिग्नोमेट्रिक फंक्शन के क्वेशन आते हैं, वो हम लोग डिसकस कर लेंगे, आपका ये इंटिग्रेशन बाइपार्ट साला टॉपिक कंप्लीड हो जाएगा, उसके वाद हम लोग नेक्स टॉपिक में मुव ऑन करेंगे, अभी तक अगर आप लोग ने इस चैनल पे प्लेलिस को एकसेस नहीं किया है, तो एक बार आप लोग चैनल पर पूरी प्लेलिस को देखना, उसमें आपको सारी चीज़ों की डिटेल, एक्स्पिनेशन, स्टेप बाइस्ट देखने होते हैं आप सभी लोगों को फॉर्मलास आते हैं हम सीधे 1st question discuss करेंगे, यहाँ पर हमारे बसमें question number 1, जो हमसे कहता है integration करिए sin inverse x का, यहाँ हमसे question में बولा ए, अब हम क्या करेंगे, इसके integration के लिए, सबसे पहले हमें क्या करना पढ़ेगा, अब integration by parts का, हम कभी use करते हैं, तो हम लोग इसमें लगाएंगे अपना I-late rule तो अब हम यहाँ पर I-late लगाते हैं तो पहला होता है आपका इसमें inverse trigonometric function दूसरा logarithmic, तीसरा algebraic function, then आपकी trigonometric function, then आपकी exponential function अगर मैं इसमें बात करो तो एक तो है आपका inverse trigonometric function एक है आपका algebraic function, यह चीज हमारा inverse trigonometric function है जिसे हमें first लेना है then हम algebraic function को second function लेने वाले हैं, तो यह हमारा first function हो जाएगा, यह हमारा second function जाएगा, यहाँ तक हमें चीज केलियर है, अब हम लोग यहाँ पर बात करें, तो integration by part second में लगाँगी, तो first function का integration, sorry मैं आपको है पर formula लिखने हो, first function आपका as-res रहता है, second function का आप लोग करते हैं integration minus, आप करेंगे whole integration of first function का differentiation into integration of second function, और फिर हम कर देंगे इस पूरे का integration, अब यहाँ पर हम लोग इस formula को apply करेंगे, तो आपके पास में क्या आजाएगा answer, यहाँ पर आपके पास में आजाएगा, first function तो as-res रहेगा, मतलब sin inverse x आपका as-res रहने वाला है, integration करेंगे second function का, मतलब 1 into dx minus, whole integration करेंगे first function का differentiation, मतलब dy dx हम करेंगे, sin inverse x का, sin inverse x का dy dx करेंगे, उसके साथ में integration करेंगे second function का, और फिर हम इस पूरे का whole integration करने वाले, अब अगर मैं यहाँ पर बात करूँ, तो यह हमारे पास में क्या हो जाएगा, sin inverse x as-res रहेगा, 1 into dx, 1 का integration आएगा, वो हमा करेंगे integration of, सबसे पहले हम लोग sin inverse x का करते हैं, differentiation, जो कि हमारे पास में हो जाएगा, 1 upon root of 1 minus x square, 1 का integration करेंगे, आपके पास में आजाएगा x, और फिर हम कर देंगे, इस पूरे का integration, इसके लिए हम क्या करेंगे, अब यहाँ पर आते हैं, यह चीज हमारे पास में हो x square dx का और इसका integration करना एक बहुत ही बढ़िया पार्ट रहेगा, इसके integration के लिए हम लोग क्या लगाएंगे, integration by substitution लगाएंगे, उसके लिए मैं कर लेती हूँ, जल्दी से color change, जिससे हमारा और अच्छे से integration by substitution लग पाएं, इसके अंदर integration by substitution को लगाने के लिए, आप क्या कर होगे, आप लिखोगे कि हम लोग लेट कर ले हैं, कि हमारे पास में 1-x square जो है, इतना यहां पर जो हमारे पास में 1-x square है, वो हमारे पास में क्या है, वो हमने लेट कर लिया, t, यहां पर हम लोग इसका करेंगे differentiation, तो differentiating both side हमारे पास में आजाएगा, 2x dx is equal to dt, अगर आप आप लोग को integration by substitution में थोड़ी सी भी दिखकते हैं, तो इसलिए मैं आपको बोल रही हूं कि अगर आपको integration by substitution में दिखकते हैं, तो आप लोग पिर आप integration by parts की वीडियो को क्यों देख रहे हैं, पहले आप integration by substitution की वीडियो को देखना चाहिए, और उसके लिए आपको playlists को access क कर लेना चाहिए, वहाँ पर detail by detail, step by step आप लोग आगे बढ़िए, तो आप chapter में exceed कर पाएंगा, अगर आप लोग अभी पहले clear नहीं है integration by substitution, तो आप लोग integration by parts पर सीधे move on मत करिए, देरे देरे चलिए, अपने जो concept से उनको clear करते हो, चलिए, यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं यहाँ तक हमारे पास में आ जाएगा, उसके बाद में जो मेरे पास में x dx है, इसको मैं लिख सकते हूं, minus dt upon 2, यह पर इसको मैं लिख सकते हूं, minus dt upon 2, तो यह चीज हमारे पास में ही हो जाएगी, सिरफ और सिरफ इतरे, integration मैं ऐसे को करूंगी, तो इहाँ पर यह चीज हो कि minus dt upon 2 और यहां पर आजाएगा root of t अब हम इसको आगे solve करेंगे बाकी की जो चीज है वो तो हमारी azres चलती आएगी x sin inverse x तो यह तो आप इसी step by step इसको करते हो यह क्या करो इसको अलग से integration मालो i1 i2 और इसको अलग से solve करके वापस ला करके इसकी value पूट कर दो वो और भी अच्छा तरीका रहेगा बड़ अगर exam में आपको पास में time नहीं जल्ले लिए आपको करना है तो आप फिर ऐसे भी कर सकते हैं यहाँ पर हमारे पास में क्या आजाएगा x sin inverse x यहाँ पर minus minus हो जाएगा plus one upon two आपका constant भार आजाएगा root t का integration क्या होगा हमारे पास में one upon root t का हो जाएगा two root t plus c one upon root t का integration कैसे है मैं वो भी आपको पता देती हूँ तो one upon root t का हमें करना था integration इसको मैं लिख सकती हूँ integration of t raise to the power half dt t raise to the power minus half dt इसका integration हमने एक और पड़ा हुआ है कि अगर मुझे x करना है x raise to the power n का integration करना है तो इसको मैं लिख सकती हूँ x raise to the power n plus one upon n plus one तो इसको मैं क्या लिखूंगी t raise to the power minus half plus one upon minus का half plus one तो यहाँ बर हमारे पास में क्या आ जाएगा t raise to the power minus half plus one मतला पूरा का पूरा आपका जो यह 2 a lcm में चला जाएगा minus one plus two तो यह चीज क्या जाएगी आपके बस में half आजाएगी और similarly नीचे भी half आजाएगा तो नीचे का half उपड चला जाएगा 2 और t raise to the power half आजाएगा यह तो t raise to the power half को मैं लिख लोगगी root of t I hope यह चीज क्लियर तो यह चीज यहाँ पर हम लोग इस तरीके से लाएगा and हम लोग last step जो हमारा होता है integration by substitution में t की value को put करना वो हम लोग यहाँ पर कर देंगे 2 सर 2 आपका cancel जाएगा यह चीज आजाएगी root of one minus x square plus c I hope यह चीज आप लोगो clear है यह question आप लोगो clear है तरीके से आपके होते हैं चितने भी आपके trigonometric functions हैं उन सब का integration आपको इसी तरीके से करना है आप लोग क्या करोगे आप इस वीडियो को देखने के बाद एक बार घर पे जो आपके 6 trigonometric function है sign, cosec, tan, sac, cosec, cot इन 6 हों का आप आप लोग इक वार घर पे try करोगे किसी एक का भी अगर आपको नहीं आता है समझ में किस तरीके से हुआ है तो आप मुझे तभी की तभी comment section बता देना कि इस वाले का मेरे को समझ में नहीं आया है यह वाला आप वीडियो बना दो मैं उसी की वीडियो आप लोग बना दू आप क्या करो एक चीज देख जाओ जो किस तरीके से होनी है उसके बाद जो बागी के छे सिमिलर उनको खुड ट्राइ करो अगर नहीं होते हैं तो आपके लिए खुली हो एपॉर्चुनिटी आप comment section बता दो एक दिन के अंदर आपको उसकी वीडियो मिल जाएगी ज्याद लिए उसके दातमे नेक्स वीडियो में नेक्स टॉपीक से स्टार्ट करेंगे तब तक के लिए आप लोगी का करना है तरफ इन्टिगरेशन के बाइपार्ट सक के टॉपिक को सारा रिवाइस कर लेना है प्लेलेस को एक पर एकसर कर लेन है तिल ये समच्छ वाचिंग ले टिल ने टेकर बाय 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 I'll meet you on the next video bye bye